हेलो स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हमारे पास ये पैसेज है, इसका फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट कर चुके हो। इसका आंसर आपके पास डी था, इसका आंसर माइनस बी माइनस टू था, ठीक है। हमारे पास एक और रिलेशन था, b equal to six a and c equal to minus seven a, ठीक है। तो इस रिजल्ट को भी हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे। यहाँ पे इसने क्वेश्चन बोला let b equal to six, ठीक है। तो b equal to अगर सिक्स हो जाएगा तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ठीक है। B equal to कितना है, six a equal to six, तो यहाँ से ए कितना हो जाएगा, a equal to one हो गया। तो a equal to one हो गया तो b equal to six and c equal to minus seven, ये हमारे पास तीन इक्वेशन आ गए, ठीक है। फिर बोल रहा है अल्फा बीटा इसके रूट्स हैं, ठीक है। तो ये इक्वेशन हमारे पास क्या बन जाएगा, ये इक्वेशन बन जाएगा x square plus six x minus seven equal to zero, ठीक है। इसको आप सॉल्व कर सकते हो तो ये कितना हो जाएगा, x plus seven into x minus one equal to zero, ठीक है। यहाँ से आपके पास रूट्स आ जाएंगे और अल्फा बीटा की वैल्यू आ जाएगी। तो अल्फा को अगर हम वन ले लेते हैं, ठीक है, और बीटा को अगर हम माइनस सेवन ले लेते हैं, ठीक है। तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, इस वाले टर्म की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे हमारे पास कौन सी वैल्यू निकालनी है, one by alpha plus one by beta. तो ये कितना हो जाएगा, one minus one by seven equal to six by seven, ठीक है। तो हमें सिग्मा किसकी वैल्यू निकालनी है, n equal to zero to infinity six by seven to the power n। तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, one plus six by seven plus six by seven का स्क्वायर, और ये कहाँ तक चला जाएगा, इन्फिनिटी तक, ठीक है। ये इनफाइनाइट जीपी का सम है जहाँ पे आर की वैल्यू लेस देन वन है, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, one upon one minus r, ठीक है। तो यहाँ से वैल्यू सॉल्व करके कितनी आ जाएगी, सेवन, ठीक है। तो यहाँ से इस इस सम की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, सेवन हो जाएगी। तो आप बी ऑप्शन मार्क कर सकते हो, ठीक है।